वाड़ी पुलिस स्टेशन क्षेत्र में अवैध दारू बिक्री की वारदातें बढ़ती देख एक बार रेस्टोरेंट पर पुलिस उपायुक्त नुरुल हसन ने छापा मारकर कार्रवाई करने से क्षेत्र के सभी अवैध शराब बिक्री करने वालों में सनसनी फैली है। प्राप्त जानकारी के अनुसार पुलिस उपायुक्त नुरुल हसन ने वाड़ी स्थित Rohit bar and restaurant MIDC पर रविवार को सुबह तकरीबन 12 बजे छापा मारकर कठोर कार्रवाई की। जानकारी है कि बार मालक तथा कामगार द्वारा लॉकडाउन के सख्त आदेशों पर भी अनेक दिनों से बार का शटर खोल शराब बेच रहे थे। लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन कर तथा अवैध तरीके से बार की शराब शटर के बाहर बेचने वाले बार संचालक व कामगार पर विशेष कार्रवाई की गई। शराब बिक्री करते समय बार के आगे लंबी कतारें नजर आती थी, तो वही बार मैनेजर अंदर से दारू निकालकर कर्मचारी के हाथों गेट के सामने दारू दे रहे थे। इस बात की खुफिया जानकारी डीसीपी हसन को मिलते ही हसन ने रविवार को रोहित बार पर छापा मार कार्रवाई की। इस छापे से क्षेत्र में अवैध अनेक शराब व्यापारियों पर हड़कंप मचा हुआ है। ज्ञात रहे कि वाड़ी क्षेत्र में तकरीबन 22 से 23 बार एंड रेस्टोरेंट है, जिसमें वरदामना के 6 बार रेस्टोरेंट है और बाकी वाड़ी शहर में है। कुछ बार एंड रेस्टोरेंट सरेआम लॉकडाउन तथा सरकार द्वारा दिए गए निर्देशों का धज्जियां उड़ा रहे हैं। उसमें वरदामना के ग्रैंड रेस्टोरेंट, दत्तवाड़ी का the cool bullet bar restaurant तथा वाड़ी के रॉयल प्लाजा का समावेश है। रोहित बार पर छापा मारने से सभी शराब व्यापारियों में हड़कंप मचा हुआ है। डीसीपी नूरुल हसन ने शराब बार पर छापा मारने से क्षेत्र में सराहना हो रही है। यह बार का मालिक मुकेश कन्हैयालाल जय सिंघानिया है। वाड़ी पुलिस ने आरोपी बार मैनेजर लक्ष्मीचंद मुरलीधर चिजवानी व कर्मचारी रजत नागुराव खोबरागड़े, मोहन नारायण चौधरी के खिलाफ मामला दर्ज कर कुल 9,300 का मुद्देमाल जब्त किया गया। आरोपियों के खिलाफ अपराध एक सौ अट्ठासी, दो सौ उनसत्तर, दो सौ सत्तर राष्ट्रीय आपत्ति कानून 2005 के इक्यावन बी, सात रोग अधिनियम तीन चार, मुंबई पुलिस कानून 135, दारूबंदी कानून बासठ ई के तहत मामला दर्ज किया गया। इस बात पर डीसीपी नूरुल हसन ने छापा मारा। साथ ही एपीआई गणेश फुलकवर, पीएसआई कल्पना काळे, अनंता नाने, राजेश भरने ने कार्रवाई को अंजाम दिया। उत्पाद शुल्क विभाग के नाक के नीचे हो रही शराब बिक्री यह कार्रवाई उत्पाद शुल्क विभाग द्वारा होनी चाहिए, परंतु उत्पादन शुल्क विभाग आराम की नींद लेते हुए नजर आ रहे हैं। उत्पादन शुल्क विभाग के चुप्पी का क्या कारण है, यह संदेह पैदा हो रहा है। बार की शराब बिक्री पर लॉकडाउन तथा सरकार द्वारा निर्देशों पर उत्पादन शुल्क की भूमिका स्पष्ट नजर नहीं आने से क्षेत्र में अलग-अलग तर्क निकाले जा रहे हैं। इस संदर्भ में पुलिस उपायुक्त नूरुल हसन इन्होंने कहा कि रोहित बार को सील किया गया है, वैसे ही उनका दारू का परवाना भी रद्द किया जाएगा। लंबी कतार में दारू की बिक्री कर रहे थे।
आज आम्ही वरिष्ठांच्या आदेशान्वये M I D C T point येथे नाकाबंदी ड्युटी करत असताना माननीय D C P zone one Shriman Nurul Hasan sir यांनी त्या ठिकाणी व्हिजिट दिली भेट दिली आणि ते सतर्कतेने पेट्रोलिंग करत असताना साईडच्या एका गल्लीमध्ये त्यांना काही लोक जमल्याचे आढळले. त्यावरून आम्हाला माननीय डी सी पी सरांनी सोबत घेऊन त्या ठिकाणी आम्ही गेलो असता बरेच लोक दहा ते वीस लोक त्या ठिकाणी जमलेले होते आणि दोन लोक त्या ठिकाणी रोहित बारच्या गेटसमोर दोन लोक एका प्लास्टिकच्या जिल्ली पन्नीमध्ये दारू विकत असताना सापडले. आम्ही त्यांना ताब्यात घेतला आणि त्यांना विचारले असता त्यांनी सांगितले की या रोहित बारमधून आम्ही ही दारू विकत आहेत. त्या ठिकाणी चौकशी केली असता तर आतमध्ये एक मॅनेजर त्यांना अवैधपणे ते दारू पुरवत होता आणि ते दोन व्यक्ती त्यांना विकत होते, लोकांना विकत होते. त्यांचे नाव वगैरे विचारले असता.
INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।